लक्ष्मी के सिर पर लग गया मंदिर में सो से डंडा और हो गई लक्ष्मी बेहोश और ऋषि ले आया लक्ष्मी को घर और नीलम करेगी ऋषि लक्ष्मी का स्वागत और नीलम को होगा अपने किए का एहसास। जी हाँ दोस्तों, भाग्य लक्ष्मी के आने वाले धमाकेदार एपिसोड में जब लक्ष्मी ऋषि अपनी एक नई सफल ज़िंदगी की शुरुआत करने के लिए मंदिर जाएँगे और लक्ष्मी मंदिर में एक जगह बैठी होगी और ऋषि माता जी के नज़दीक जाकर प्रार्थना करेगा और लक्ष्मी को अपने साथ नहीं देखेगा, तभी ऋषि को काफ़ी बड़ा शौक लगेगा, जहाँ पर एक आदमी लक्ष्मी को मारने के लिए डंडा लेकर मंदिर में आएगा और लक्ष्मी को मारने जा रहा होगा, तभी ऋषि की नज़र आदमी पर पड़ेगी और ऋषि लक्ष्मी को बचाते हुए आदमी को मारेगा और वो डंडा उस आदमी के हाथ से छूटकर लक्ष्मी के सर पर गलती से लग जाएगा, जिसकी वजह से लक्ष्मी मंदिर में ही अचानक बेहोश हो जाएगी और ऋषि लक्ष्मी के कहीं पे भी जाने पर दोनों पर जान का खतरा बना रहने की वजह से ऋषि को लक्ष्मी को सबसे सेफेस्ट जगह यानी कि अपने घर ले जाने का ख्याल आएगा और ऋषि अपने मन में सोचेगा कि हर जगह हम दोनों की जान पर खतरा बना है और इसीलिए लक्ष्मी सिर्फ़ एक ही जगह सेफ़ है और वो जगह और कोई नहीं बल्कि मेरा एक घर ओबेरॉय हाउस है। ये सोचते हुए ऋषि सोचेगा कि पता नहीं घर पे मॉम लक्ष्मी को एक्सेप्ट करेगी क्या नहीं, मुझे और लक्ष्मी को घर आने देगी क्या नहीं। ये सब ऋषि सोचेगा, तभी अपने मन में बात करते हुए ऋषि कहेगा कि कोई बात नहीं, मैं लक्ष्मी को अपने हक से अपने घर ले जाऊँगा, चाहे मेरी माँ नीलम मुझे लक्ष्मी के साथ एक्सेप्ट करे या ना करे। लक्ष्मी की और उसकी सुरक्षा की सारी ज़िम्मेदारी अब मेरी है और वो मेरा घर यानी कि ओबेरॉय हाउस भी तो मेरा ही है। यह ऋषि अपने मन में तय करके लक्ष्मी को गोद में उठाकर टैक्सी कर लेगा और ऋषि टैक्सी से ओबेरॉय हाउस के लिए निकल जाएगा, जहाँ पर तभी जब ऋषि को आयुष का फ़ोन आएगा और ऋषि आयुष का फ़ोन उठाएगा और आयुष कहेगा कि भैया आप कहाँ हो और लक्ष्मी भाभी कहाँ है, तभी ऋषि कहेगा मैं रास्ते पर हूँ, मैं अभी लक्ष्मी को लेकर अपने घर जा रहा हूँ। तभी यह सुनकर आयुष कहेगा मतलब आप वो चौल वाली घर में लक्ष्मी भाभी को लेकर रहने जा रहे हो। तभी यह सुनकर ऋषि कहेगा नहीं, तूने ही तो कहा था कि वहाँ चौल में रहना सही नहीं है, इसलिए मैं अपने घर यानी ओबेरॉय हाउस जा रहा हूँ। यह सुनकर आयुष काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाएगा और घर पे दादी और वीरेंद्र को फ़ोन करेगा, जहाँ पर वीरेंद्र और दादी फ़ोन उठाएँगी और आयुष कहेगा कि ऋषि भाई लक्ष्मी भाभी को लेकर घर आ रहे हैं, वो हमारे घर अपने घर वापस आ रहे हैं। यह सुनकर दादी और वीरेंद्र काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाएँगे और नीलम को ऋषि लक्ष्मी के घर आने की बात बताएँगे, जिसे सुनकर नीलम को काफ़ी बड़ा शौक लगेगा। लेकिन नीलम अपने बेटे ऋषि की खुशियों को ध्यान में रखती हुई लक्ष्मी के सारे पिछले अतीत यानी कि पास्ट को भुलाकर लक्ष्मी ऋषि के गृह प्रवेश के लिए प्रार्थना करने के लिए रेडी हो जाएगी, जहाँ पर तभी जब ऋषि ओबेरॉय हाउस में लक्ष्मी को अपनी गोद में उठाकर जैसे ही लाएगा, तभी करिश्मा बुआ सोनिया के होश उड़ जाएँगे और नीलम जब ऋषि को लक्ष्मी को गोद में उठाते हुए लाते हुए देखेगी, तभी नीलम ऋषि लक्ष्मी की आरती उतारेगी। लेकिन तभी जब नीलम की नज़र लक्ष्मी पर पड़ेगी और लक्ष्मी को बेहोश देखेगी, तभी नीलम को काफ़ी बड़ा झटका लगेगा और नीलम पहली बार लक्ष्मी की फ़िक्र करते हुए ऋषि को कहेगी, ऋषि लक्ष्मी को क्या हुआ? तभी ऋषि कहेगा, कुछ नहीं, वो बस लक्ष्मी को जरा सी चोट आई है, कुछ गुंडे हमारे पीछे पड़े थे। यह सुनकर नीलम को काफ़ी बड़ा शौक लगेगा और नीलम ऋषि को कहेगी, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? और नीलम अपने किए का एहसास करती हुई कहेगी कि सारी गलती मेरी है, मैंने कभी ऋषि तुम्हें समझा नहीं कि तुम्हारी खुशी और कहीं नहीं बल्कि लक्ष्मी में है, मैं बस मेरी खुशी देख रही थी। यह सुनकर ऋषि अपनी माँ नीलम को उसके किए का एहसास होते हुए देख मन में काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाएगा और नीलम को उसके किए का एहसास होना चाहिए क्या नहीं। और इस बार हुई बेहोश लक्ष्मी की याददाश्त अगर चली गई तो आप बिना याददाश्त के लक्ष्मी को ऋषि के साथ देखेंगे क्या नहीं। और आपको ऋषि लक्ष्मी की जोड़ी कैसी लगती है और आपको किसकी जोड़ी सबसे ज़्यादा पसंद है, ये सब हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। और आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।